वेलकम स्टूडेंट तो यहाँ पे हमारे पास एक NEET 2016 का एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखो कंसिडर द reaction यहाँ पे आपको मिलेगा क्या है? तीन कार्बन का अल्किल हैलाइड है यहाँ पे वन ब्रोमो यहाँ पे आपका प्रोपेन उसके अंदर यहाँ पे NaCN डाला है और यहाँ पे आपको चार कार्बन का यहाँ पे कंपाउंड मिला है। इसको हम ब्यूटेन नाइट्राइल बोलते हैं या इसको हम क्या बोलेंगे? प्रोपिल साइनाइड तो NaBr इसका बाय प्रोडक्ट है तो यहाँ पे बोला गया है कि this reaction will be the fastest in तो यहाँ पे देख सकते हैं एक प्राइमरी अल्किल हैलाइड है, यहाँ पे जो reaction हो रही है एक प्राइमरी अल्किल हैलाइड के ऊपर हो रही है। तो यहाँ पे देखो ये जो हमने ड्रॉ किया है, देखो सी थ्री एच सेवन यहाँ पे सी Br तो फ़िलहाल यहाँ पे हमें सी टू एच फाइव यहाँ पे हमें ड्रॉ करना पड़ेगा। तो ये सी टू एच फाइव और यहाँ पे सी मतलब टोटल तीन कार्बन हो जाएँगे। फ़िलहाल ये जो Br है फ्रंट साइड यहाँ पे देख सकते हैं this is the front side यहाँ पे फ्रंट साइड से तो यहाँ पे जो सी एन है यहाँ पे इस कार्बन के ऊपर अटैक नहीं कर सकता। तो फिर ये सी एन यहाँ पे बैक साइड से जाता है। देखो यहाँ पे बैक साइड पे कम स्टेरिक हिंड्रेंस है, यहाँ पे देखो एच जो है छोटा छोटा तो यहाँ पे लेस स्टेरिक हिंड्रेंस होने के कारण ये सी एन जो है बैक साइड से यहाँ पे जाता है। देखो अभी फ़िलहाल यहाँ पे इसका कार्बोकटाइन यहाँ पे बनेगा तो ये लेस स्टेबल रहेगा। तो फ़िलहाल यहाँ पे कार्बोकटाइन वाली कोई केस नहीं यहाँ पे नहीं बनेगी। तो यहाँ पे बैक साइड पे अटैक हो जाएगा, मतलब ये कौन सी reaction हो जाएगी, एस एन टू मैकेनिज्म में हो जाएगा। वैसे भी यहाँ पे हमें पता है प्राइमरी अल्किल के ऊपर जो reaction होती है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन वो एस एन टू को फॉलो करती है। और एस एन टू के अंदर जो हम मीडियम यूज करते हैं वो एक नॉन यहाँ पे प्रोटिक सॉल्वेंट यूज करते हैं कि जो पोलार है। तो यहाँ पे हम बोलेंगे पोलार अप्रोटिक सॉल्वेंट। देखो यहाँ पे इसको हमने ऐसा ड्रॉ किया है, सी टू एच फाइव यहाँ पे सी और इसको यहाँ पे सी एन कनेक्ट हो गया। तो यहाँ पे टोटल कार्बन की बात करें तो यहाँ पे हम इसको बोलेंगे क्या, प्रोपिल साइनाइड। तो दिस इज द यहाँ पे प्रोपिल साइनाइड, ये हो जाएगा इसका कॉमन नेम, ये कॉमन नेम हो जाएगा। आईयूपीएसी की बात करें तो एक दो तीन चार, तो चार कार्बन का यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे क्या बोलेंगे, ब्यूट। यहाँ पे सब सिंगल बॉन्ड है तो एन ई, ई यहाँ पे निकालेंगे तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, ई यहाँ पे लिखेंगे और यहाँ पे नाइट्राइल, तो ब्यूटेन नाइट्राइल यहाँ पे ये हो जाएगा आईयूपीएसी नेम। तो फिलहाल यहाँ पे जो है एस एन टू मैकेनिज्म हो रहा है, पोलार अप्रोटिक सॉल्वेंट यहाँ पे हमें देखना है। ethanol फ़िलहाल यहाँ पे देख सकते हैं। तो देखो यहाँ पे चारों यहाँ पे सॉल्वेंट यहाँ पे हमने लिखे। पहला ethanol यहाँ पे पोलार प्रोटिक यहाँ पे देख सकते हैं, दिस इज द यहाँ पे आप एसिडिक हाइड्रोजन यहाँ पे देख सकते हैं इसका। उसके बाद यहाँ पे मिथिल अल्कोहल भी देख सकते हैं, एसिडिक हाइड्रोजन है, पोलार प्रोटिक सॉल्वेंट है। Water तो हमें यहाँ पे पता ही है, यहाँ पे इसके अंदर एच होता है यहाँ पे पोलार प्रोटिक। बट ये जो DMF है N N डायमिथिल फॉर्मामाइड, यहाँ पे देख सकते हैं एन को यहाँ पे मिथिल, एन को यहाँ पे मिथिल, तो एन एन डायमिथिल यहाँ पे बोला जाता है। और दिस इज द यहाँ पे फॉर्मामाइड, तो DMF बोला जाता है। ये पोलार है फिलहाल, इसके अंदर कोई भी यहाँ पे एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, पोलार अप्रोटिक सॉल्वेंट। तो ये यहाँ पे हमें यूज करना है। ये जो reaction है इसके अंदर यहाँ पे हमें समझना क्या है कि जो तीसरा ऑप्शन है N N dimethyl formamide, this is a polar aprotic solvent की जो एस एन टू मैकेनिज्म के लिए यूज किया जाता है, बिकॉज इसके अंदर कोई कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट नहीं है।
तो यहाँ पे वो होने के लिए आपको यहाँ पे non polar polar aprotic solvent use किया जाता है। Option number three is the correct answer. I understand explanation. Thank you.